गुड इवनिंग स्टुडेंट्स, यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है, आज हम इस वीडियो में दक्सिन भारत के समाज के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे, ठीक है, तो जो आपका मद्धे कालीन भारत है, उसमें दक्सिन भा के बारे में जानकरी प्राप्त कर सकते हैं, और यदि आप लोगों ने हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और सेर करें, और हम जो भी वीडियो बनाते हैं, वो एकजाम की दर्स्टी से ब बात करते हैं, तो हम पाते हैं कि इस समय तक दक्सिन भारत का आरिय करण हो चुका था, तथा उत्तर भारतिय समाज के व्यवस्ताओं यह परंप्राओं को दक्सिन के लोगों ने अपना लिया था, संगम मोतर काल में भी उत्तर भारत की समाजिक परंप्राओं यह आदर्श के समाज दक्सिन भारतिय समाज में भी हम विभिन वनों एम जातियों का स्थीत्वा पाते हैं वन व्यवस्ता अपनी समस्त समाजिक एम आर्थिक पेचीदगियों के साथ लगबग सभी जगह स्विकार कर ली गई थी सासकों का यह है प्राथमिक कर्टव्य बताया गया है कि वे इसके आधार पर गठित समाज व्यवस्ता को बनाए रखें तथा वन संकरता को रोकें ठीक है तो सबसे पहले है ब्राहमन वाल्ग वन व्यवस्ता में ब्राहमनों का सर्वोपरी एम सम्मानित स्थान था यह दपी लिंगायत जैसे कुछ संपरदायों ने ब्राहमनों की स्रेश्ता को चुनोती दी किन्तु इसका विशेश प्रभाव नहीं हुआ तथा समानित लोगों की आस्ता उनमें बने रही राजा से लेकर निम्न स्रेणी के लोग ब्राहमन पुरोहितों को दान देते थे जो राजा होता था राजा से लेकर और जो निम्न स्रेणी के भूमी तथा ग्राम दान में दिये जाते थे जो सर्व प्रकार के करूं एवं देयों से मुक्त होते थे ऐसे अनुदानों को अग्रहार अथ्वा मंगलम कहा जाता था ठीक है जहां रहते हुए वे धार्मिक एवं सेक्षने कारिये करते थे कुछ ब्रामन अपने योगेता के बल पर प्रसासन में उच्पद प्राप्त करते थे उनकी बोदिक स्रेस्ता एवं वन उन्हें मन्नेता दिलाने के लिए प्रियाप्त थी चालू के रास्ट्रकूर्ट पल्लव चोल आदि सभी राजवनसों के राजाओं को हम ब्राह्मनों को अग्रहार दान देते हुए पा दूसरा आता है छत्रियवन समाज का दूसरा वन छत्रियवन को बताया गया है दक्सिन के कई राजवनसों चालू के रास्ट्रकूर्ट पल्लव अपनी छत्रियव उत्पति का दवा करते हैं वेन सांग ने पुलकेसिं द्वित्ये को चत्रिय वन का बताया है अरब लेकर चत्रियों के एक वर्ग को सत्त चत्रिय कहते हैं जो ब्राहमनों के समान उचे समझे जाते थे समाज में जाती पर्था का व्यापक पर्चलन था जाती जर्म से जाने जाती थी किन्तु जाती तथा विवशाय के सम्मन्द परिवर्तन सेल थे ठीक है व्यवसाईयों के अन्यक वर्ग एम संगठन दक्सिन के समाज में सक्रिये थे जो करम सै कठोर होकर जाती का रूप लेने लगे थे कर्शी मजदूरों की स्थिती सुद्रों जैसी थी अन्यक परकार के सिल्फ कार तथा पेसेवर जात या उद्धोग धंदों में लगी हुई थी जिने बाद में वन संकर कोटी में रखा गया मलियालम भासा भासी भाग को छोड़ कर दक्सिन के अन्य दर्विड भासा भासी भागों में वलंगे अर्थात दाएं हाथ तथा इदंगे अर्थात बाएं हाथ नामक सामाजिक वर्ग गठित थे इनकी भी अनेक उपसाखाएं थी लेखों में इनके अठाणमा अठाणमा वर्ग बताए गए हैं बताए गया है कि इन्होंने ब्राह्मनों, बेलालों, अधिकारियों, सामन्तों, अधिक अत्याचारों के विरूत लड़ने के निमित अपना स्योंक्त मोर्चा बनाया था वैसियों की स्तिति में गिरावटाई तथा उन्हें सुद्रों के साथ समेट लिया गया अब आता है महिलाओं की स्तिति, तो जहां स्त्रियों की दशा का प्रिशना है, हम दक्सिन के विबिन राजवन्सों के महिलाओं को सिक्सित पाते हैं कुछ रानिया अपने पतियों के साथ मिलकर सासन चलाती थी तथा दान अर्थात अग्रहार देती थी कुछ माहिलाई यूद में भी भाग लेती थी समाज में बाल विवा का पर्चलन हो गया तथा सामाने तयकन्यों का विवा है 12 वर्ष की आयू में कर दिया जाता था दिखन में सती पर्था का पर्षलन नहीं था पर्धा पर्था पर्षलित नहीं थी अरब लेखों के विवरन से पता चलता है कि रास्ट्र कूर्ट दरबार में विशेश अवस्रों पर महिलाएं भी आती थी तथा पर्धा नहीं करती थी अमोग वर्ष की पुत्री चंद्रव लभी को कुछ समय के लिए राय चूर दोआप का परशासक बनाय गया था अलोम विवाह प्राय नहीं होते थे सजाती विवाह अधिक अच्छा माना जाता था बहु विवाह पर्चलित था राजा कुलीन तता सामन्दवर के लोग कई पत्निया रखते थे मारको पोलो पांडे राजा की 500 पत्नियों का उल्ले कता है इस्तरियों को धन संबंधी अधिकार की माननेता दे दी गई पत्य की इमरत्यू के बाद विद्वा को उसकी संपत्ति में अधिकार होता था विवित प्रकार के विवाह यह पि दक्षन में सामन्तवात उतना परबल नहीं रहा जित्ना की उत्तर भारत में तथा विक्षित स्थान या संस्ताई इसकी प्रगत्ती में बाधक थी तथा पी इस बात के संकेत मिलते हैं कि करम सहे दक्षिन का समाज भी सामन्ती डाचे में जगड़ता ही जा रहा था कुछ भागों का सासन सामन्तो द्वारा ही चलाय जता था सामन्तो ने स्थान ये आत्म निर्बर अर्थ्यवस्ता को प्रोथ सहित किया भूमी के साथ साथ किसान, सिल्पी, कारीगर, आधी भी दिये जने लगे जो अपना स्थान नहीं बदल सकते थे ग्रामेंड व्यवस्ता तो एक लेक से पता चलता है कि ग्रामेंड समुदाय की गती सिल्टा पर पर्तिबंद लगाया गया था बताया गया कि ग्राम छोड़ कर जाने वाले महासभा के विरूद अपराद करेंगे तथा गाओं को नस्ट करने वाले समझे जाएंगे ग्रामा चार, ग्राम धर्म, इस्थाना चार, आधी के पालन पर बहुत बल दिया जाने लगा इन सब के पड़ाव सरूप सामाजी गती सिल्ता अवरुद हो गई तथा बंद अर्थ विवस्ता का उदे हुआ ग्यारवी बारवी स्तापदी में व्यापारवानिजे के उतकर्स, सिकों के पर्चलन, अधी के फल्सरूप अर्थ विवस्ता विक्षित होने पर सामाजी गती सिल्ता के पर्तिबन सिथिल पड़ गई तथा कर्षकों एम कारीगरों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर गमना गमन संभव हो सका था तो ये थी आपकी दक्सिन भारत की सामाजिक विवस्ता और कई बार दक्सिन भारत की समाज के बारे में एक जान